जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जून माह 2021 के पहले सप्ताह के सिंह राशिफल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये सात दिन कैसे रहेंगे, एक जून से सात जून तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, किन ग्रहों का शुभ प्रभाव आपके ऊपर होगा और क्या-क्या सावधानियां रखनी होंगी, किस क्षेत्र में आपको कामयाबी मिलेगी, क्या-क्या खास इस एक सप्ताह में आपके लिए होने वाला है, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो सबसे पहले हम इन सात दिनों की ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और चंद्रमा की स्थिति जानेंगे। ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है और अगर हम चंद्रमा की स्थिति एक जून से सात जून तक देखें तो कुंभ राशि से गोचर करते हुए चंद्रमा मेष राशि तक जाएंगे। कुंभ, मीन और मेष राशि, अब इन तीन भावों में सक्रिय रहेंगे या आपके ये तीन भाव सक्रिय होंगे। इसी के अनुसार आपकी जो दिनचर्या है उसमें परिवर्तन देखने को मिलेंगे। इसके अलावा सप्ताह की शुरुआत में ही गजकेसरी योग निर्मित हो रहा है दो दिन, एक और दो जून को। दो जून को मंगल भी राशि बदल रहे हैं। मंगल अभी तक मिथुन राशि में थे शुक्र के साथ और अब मिथुन राशि से निकलकर चंद्र की राशि कर्क राशि में पहुंच जाएंगे। क्या युति हुई। दूसरा, इस सप्ताह में जो शुक्र और बुध का परिवर्तन योग बन रहा है तो इसका भी जो प्रभाव है वो आपको देखने को मिलेगा। यानी जो ग्रहों की स्थितियां हैं वो कई तरह से अनुकूल होंगी। अब बुध भी इस सप्ताह में उल्टी चाल चलने वाले हैं। बुध का राशि परिवर्तन हुआ था मिथुन राशि में, लेकिन अब वो वक्री हो जाएंगे, जिससे बुध और शुक्र एक बार फिर से एक साथ होंगे और ये कारक ग्रह बन जाएंगे। अब इनका प्रभाव आपके ऊपर कैसा होगा, चलिए विस्तार से जान लेते हैं। अब सिंह राशि वाले लोगों के लिए अगर हम चंद्रमा की स्थिति देखें तो सातवें, आठवें और नौवें, इन तीन भावों में चंद्रमा आपके लिए रहेंगे। सातवें भाव में चंद्रमा की स्थिति गुरु और चंद्र की युति के साथ हो रही है। गजकेसरी योग बन रहा है सातवें भाव में, जो कि साझेदारी का भाव है, आपके व्यापार का भाव है। किसी तरह की भी साझेदारी हो, ये भाव उस चीज को दिखाता है। तो आर्थिक पक्ष के लिहाज से ये जो समय होगा ये आपके लिए कई तरह से बेहद खास होने वाला है। तो आर्थिक पक्ष आपका बहुत मजबूत होगा सप्ताह की शुरुआत से ही, यानी कि महीने की शुरुआत ही आपके लिए अच्छी हो रही है। एक बेहतर दिशा मिलेगी और बहुत ही अच्छे अवसर प्राप्त होंगे आपको आगे बढ़ने के लिए।
इस सप्ताह में आप पैसे बचाने, पैसे संचय करने वाले जैसे कामों से जुड़े रहेंगे, यानी आप पैसे को बचाना सीखेंगे और अपने परिवार वालों का साथ भी आपको मिलेगा। ये सप्ताह बेहद खास है। गजकेसरी योग जो कि पैसे की आवक को बढ़ाने वाला होता है और सप्तम भाव तो व्यापार का और साझेदारी का भाव भी होता है, तो यहाँ ये योग का प्रभाव आपको इस महीने की शुरुआत से ही देखने को मिलेगा, जिससे आप धन की बरकत कर पाएंगे, अपने जीवन में आप धन का, का जो संचय है वो कर पाएंगे। अब नवम भाव में चंद्रमा भी होंगे इस सप्ताह में, लेकिन वो सप्ताह के अंत में होंगे। अब यहाँ स्थितियां होंगी, मंगल का राशि परिवर्तन हुआ 2 जून को, मंगल राशि बदलकर कर्क राशि में चले गए, जो कि चंद्र की राशि है। तो मंगल का जरूर थोड़ा बहुत प्रभाव ऐसा होगा कि आपको चिड़चिड़ा कर सकता है, आपके अंदर गुस्से की अधिकता कर सकता है, तो उन चीज़ों पर आपको ज़रूर कंट्रोल करना होगा। लेकिन ये जो शुरू से स्थिति होगी, अब गुरु शुक्र और बुध का जो योग बनेगा, इसका प्रभाव भी बेहद अच्छा होने वाला है आपके लिए। ये समय होगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने परिवार के लोगों के साथ बिताएंगे, मौज मस्ती करने का अवसर मिलेगा, घर में कुछ मांगलिक कार्यक्रम भी होंगे और इस दौरान आप जो घर की कई तरह की जो काम है या कई तरह की जो परिस्थितियां हैं उनमें भी काम कराने में सहायता करेंगे, सफलता प्राप्त होगी। कई तरह की घर से जुड़ी समस्याओं का समाधान करते हुए दिखाई देंगे। और जो जातक साझेदारी में व्यवसाय करते हैं उनके लिए इस दौरान सप्तम भाव में जो गुरु चंद्र की युति है, ये देखिए शुरू से ही आप इस चीज़ को देखें कि हर प्रकार के जो नुकसान आपके हुए हैं, जो पिछले कुछ दिनों में आपके नुकसान हुए हैं, उनसे उभरने में आपको मदद मिलेगी। तो बड़ी अच्छी स्थितियां हैं, इसीलिए अपनी पूरी मेहनत, अपना पूरा ध्यान आपको अपने काम पर केंद्रित करना होगा। आप हर तरह के नुकसान से उभर सकते हैं। आपके करियर के लिए ये समय काफ़ी बेहतर सिद्ध होने वाला है, काफ़ी अच्छा सिद्ध होने वाला है। अब चंद्रमा राशि बदलेंगे और आपके आठवें भाव में आ जाएंगे, यानी कि मीन राशि में। अष्टम भाव बदलाव का भाव कहलाता है और ये कुछ गूढ़ विद्याओं का भाव भी कहलाता है। तो इस दौरान आप अपने व्यापार के विस्तार को करने के लिए कुछ बड़ी लोगों से मिल सकते हैं, बड़ी हस्तियों से मिल सकते हैं, उनसे कुछ बातें आपको सीखने को मिलेंगी, काफ़ी अच्छी योजना बनाते हुए आप दिखाई देंगे। तो ये स्थितियां भी आपके लिए अच्छी रहेंगी, बस थोड़ी सी सावधानी रखें, अनजानों पर विश्वास ना करें, अनजानों को अपनी योजनाएं ना बताएं, इस चीज़ पर थोड़ा ध्यान रखना होगा। स्टूडेंट्स के लिए भी अपनी शिक्षा में भाग्य का साथ मिलने का योग है। आपके जो टीचर्स हैं वो आपके सहयोग करते हुए नजर आएंगे, वो आपको मदद, जितनी मदद आपको चाहिए वो आपको देंगे। साथ में योग और भी अच्छे बन रहे हैं कि प्रतियोगी परीक्षा की जो तैयारी कर रहे हैं स्टूडेंट्स, उनके लिए ये पूरा सप्ताह बहुत अच्छा साबित होने वाला है।
आपने अगर मेहनत की है तो आपको हर परीक्षा में अपनी मेहनत के अनुसार अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे, जिसके चलते लोग आपकी प्रशंसा भी कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा समय है। अब सप्ताह का अंतिम समय चंद्रमा आपके भाग्य भाव में होंगे। भाग्य भाव में चंद्रमा भाग्य को चमकाने वाले। यहाँ देखिए मंगल की राशि है मेष, नवम भाव में चंद्रमा की स्थिति। अब मंगल की राशि मेष है और यहाँ मंगल की राशि में चंद्रमा ने प्रवेश किया है। दूसरी तरफ चंद्रमा की राशि में, कर्क राशि में मंगल ने प्रवेश किया है। तो ये दोनों ग्रह एक दूसरे के घर में बैठे हुए हैं। तो अब आपको इन ग्रहों के जो रिजल्ट है वो बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे, क्योंकि भाग्य भाव में चंद्रमा है और यहाँ चंद्रमा आपके भाग्य को चमकाने का काम करेंगे। मंगल जो कि चंद्र के भाव में बैठे हैं वो जमीन जायदाद से लाभ दिलाने का काम करेंगे। एक दूसरे को आप सपोर्ट करते दिखाई देंगे कि आपको मंगल के भी प्रभाव अच्छे देखने को मिलेंगे। जो ज़मीन जायदाद से जुड़े लोग हैं, ज़मीन काम करते हैं, ज़मीन का भूमि भवन निर्माण कराते हैं, ठेकेदारी का काम करते हैं, उनके लिए अब परिस्थितियां अच्छी होनी शुरू होंगी, लाभ मिलने शुरू होंगे। अब आपको, अब आपका काम तेज गति पकड़ेगा। आप मानसिक तौर पर खुद को काफ़ी रिलैक्स महसूस करेंगे। सेहत का थोड़ा सा ध्यान ज़रूर रखना है। सेहत को किसी भी तरह से आपको कम नहीं आंकना है। थोड़ी परेशानी भी होती है तो उसका आपको समय पर ट्रीटमेंट ज़रूर लेना है, ताकि आप खुद को स्वस्थ रख सकें और अपने काम पर ध्यान रख सकें। और कोई भी परेशानी आती आती है तो उस परेशानी के बारे में आपको ज़्यादा नहीं सोचना है, क्योंकि ईश्वर एक दरवाज़ा बंद करता है तो उसके बदले में चार दरवाजे और खोलता है। ज़रूरत होती है आपको उन्हें देखने की, उन पर अमल करने की। तो बस अपने विश्वास को कायम रखें। आपके लिए ये पूरा सप्ताह बहुत हितकर साबित होगा। मंगल के पूर्ण अगर प्रभाव की बताएं तो वो आपको हम दूसरी वीडियो में बताएंगे कि मंगल का जो पूर्ण प्रभाव है वो किस तरह से होगा और उसके लिए क्या उपाय आपको करने चाहिए। अब इस सप्ताह के उपाय की बात करें तो आप भगवान सूर्य को जल अर्पित करें, ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का जप करें तो ये जो सप्ताह है बहुत अनुकूल रहेगा। साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।